हेलो आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूँ आपकी और आपकी ही सिचुएशन से रिलेटेड एससी जेई के एक्जाम के लिए जित्ते भी बच्चे तियारी कर रहे हैं वो दो केटेगराईजेशन में उनको डिवाइट किया है मैंने पहली है जिनको ब्रह्म की इस्तती पैदा होके रखी है और जिनको डर की इस्तती पैदा होके रखी है तो एकर करके हम सब देखेंगे, कुछ मैं basic points लेके आया हूँ तो जिन पर हम थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं, पहली चीज है कि भाई time for action, तो यहाँ पर आपको कुछ modification करने की ज़रूत है अपने अंदर, आपको इस 25 दिन को utilize करने की ज़रूत है, क्योंकि आपके exam के लिए जो 25 दिन बचे हुए हैं, वो कही ना कहीं बहुत crucial time है, strategy क्या हम नहीं follow करें, या फिर उसी पर rely करते चलें, तो वो भी हम देखेंगी इस वीडियो में, repeated question पे बहुत ज़्यादा बच्चे work कर रहे हैं, तो मेरे भाई repeated जो question का ratio रहता है वो लभग लभग आपका 40-50% रहत है, concept तो वैसा मिल सकता है, आपको repeated question नहीं मिलता है, कई लोग ABCD भी याद करके रखते हैं, वो गलत चीज है वो, तो उसी चीज़ पर हम लोग बात करेंगे, और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि expected जो इस बार का cut off है, वो कही ना कहीं आपका 145-155 के आसपास जाने के लिए, तो उसके लिए आपकी जो learning है, technical को लेकिए, वो बहुत अच्छे होने चाहिए, questions आपकी booklet के solve हो जाने चाहिए, आपने जो book prefer की है, previous year की वो भी solve हो जाने चाहिए, अच्छे से, तभी आप इस exam में बहतर perform करोगे, second है non-technical, जिसमें reasoning आता है, और एक general awareness का section आता ह reasoning में कहीं ना कहीं आपको 45 के approximately 4 ने की जरूरत है, तभी आप selection की 100% उम्मीद कर सकते हैं, तो reasoning के लिए आपको daily basis पे एक घंटा तो देना जरूरी है, क्योंकि एकदम से reasoning ability नहीं बन पाती है हर बच्चे की, कई लोगों की inbuilt होती है, कि वो थोड़ा सा भी दिमाग लगाते ह उनके question बन जाते हैं, तो उसी से related हम बात करने वाले हैं, यहां पे, तो मैंने उन सभी बच्चों को दो category में divide किया है, पहली जो category है, वो है theory, जिनकी complete हो चुकी है, theory completed वाले section में रखा है, और उनको कहीं न कहीं ब्रहम है, और ब्रहम इस चीज़ का है, कि हम तो भाई theory कर च आई है, उनको मैंने डर वाले section में रखा है, तो प्लीज इस वीडियो को अच्छे से देखिएगा, आपको कुछ ना कुछ नई चीज सीखने को मिलेगी यहां से, जिनके theory complete हो चुके है, उनके लिए केवल और केवल मैंने चार point यहां पे रखिया है, पहली चीज की आपको ज्यादस ज्यादा questions practice करने की ज़रूत है, क्योंकि आपकी already theory complete हो चुकी है, आप उसी theory को बार बार पढ़ते हैं, तो आपको यह नहीं समझ में आता है, कि उस particular theory से related किया दि कोई नया question बना, तो कैसे बन सकता है, उसको हम कैसे timely deal कर सकते हैं, आपको सबसे better perform करना हो selection लेना ह तो कहीं न कहीं आपको question की practice करनी है, तो उसके लिए पहली बात तो booklet जो आपको provide की गई होगी, वो देख लीजे, कई लोग जो previous year books solve कर रहे हैं, वो देख लीजे, तीक है, उसको अच्छे से question को देख लीजे, और मेरे हिसाब से कई बचों ने अच्छे से practice कर भी ली होगी तो वो क्या करेंगे, वो test series पे जाएंगे फिर, test series स्टार्ट कर दीजे, ज्यादा समय मत लीजे, पटापट test series स्टार्ट कर दीजे, आप जैने की हमारी test series ले सकते हो, और test series में बहुत अच्छे-च्छे question रखें, जो आपके examination के लिए बहुत जरूरी होंगे, तो उनकी analysis क जैसे आप 2 घंटे का mock test देंगे, mock test ही देना आपको, subject-wide test नहीं देना आपको, mock test देना है, जिनकी theory पूरी complete हुए, तो वो mock test देना start करिए, और उसके बाद बैठ के ये देखिए, आदे घंटे का gap ले लिजे, उसके बाद 2-3 घंटे बैठ के ये देखिए, कौन सा question था, क कुछ और भी question की क्या possibility हो सकती है, वो analysis करिए, और एक page पे लिख लिजे, क्योंकि वही short form में जो theory आपने कहीं गलती की होगी question में, वो short form में आप लिखे रखेंगे, तो exam के पहले आपको बहुत बहतर काम करेगा, definitely आपको बहुत ही बढ़िया तरीके से काम करने वाला है, तो ये दो point तो आप हमने deal कर लिए, second, जो third point है, वो यह learn concept through the question, केवल question solve करने से नहीं होगा, question जो आपने solve किया, उससे आप theory भी पढ़िये, ठीक है, और ऐसा भी नहीं है कि केवल theory पढ़े जाए, तो इसलिए question को एक base बनाईए, एक reference बनाईए, और उसी को reference को बनाते better perform करोगे आप लोग, next है, जितनी भी आपने theory पढ़ी है, उनको short notes में cover कर लीजे, तो बहुत बच्चों ने short form में already cover करके रखा है, short notes बना के रखे है, ठीक है, मैंने उसका एक sample PDF भी आपको एक video के 3 आपको बताया भी था, ठीक है, second, वो short notes के साथ, आप जो भी question perform किये, व भी add करिए, वो concept भी add करिए, test series में जो आपने question देके रखिए, वो भी आप add कर लीजे, तो आपके लिए definitely ये कहीं ना कहीं सबसे best strategy रहेगी, जो इस examination को crack करने में काम आएगी, और मैं आपको 100% की guarantee देऊंगा, कि भाई, इससे आपका 100% selection हो सकता है, ठीक है, तो इसलिए आ completed वालों का, जो अभी कहीं ना कहीं ब्रह्म में थे, और वो शायद यहां से समझ चुके होंगे, कि उनको क्या follow करने की जरूत है, और क्या नहीं follow करने की जरूत है, नेक्स अब हम आगे बढ़ते हैं, जिनके theory अभी complete होनी बाकी है, तो वो कहीं ना कहीं डरे हुए हैं, कि यार हमारी theory अभी complete नहीं हुई, अभी theory भी complete करना है, question भी solve करना है, previous जो subject हो चुके है, उन पर कैसे command करें, ठीक है, क्योंकि अभी theory भी complete करनी बाकी है, जो बाकी subject की है, तो उनको भाई क्या करने की जरूत है, यहां पे आप जो भी theory पढ़ रहे हो, उसी के साथ साथ, जैस second चीज है, subject wise test देते रही है, क्योंकि अभी आपका पूरा portion complete नहीं हुआ है, तो subject wise test दे दिजे, और जैसे ही आपकी theory पूरी complete हो जाए, उसके बाद mock test तो जरूर दीजेगा, कम से कम 5 से 10 mock test तो आपके हो जाने चाहिए, और उसकी analysis भी अच्छे से हो जाने चाहिए, तभी आपको definitely इस exam में success मिलेगी, next है, जो बहुत बड़ी गल्ती करते हैं कई बच्चे, कि वो theory ही अभी पढ़ते जा रहे हैं, साथ-साथ में, उसी theory को बार-बार रात को बैठ के revise करते हैं, अगले दिन भी revise करते हैं, ठीक है, आप theory revise करिए, कोई दिक्कत नहीं है, पर क्या उस उससे question बन पारे हैं आपको, ये भी सोचने की जरूत है, या आप time के साथ question को solve कर पारे हो, ये भी बहुत बड़ा मुद्दा है, तो ये कहां से बदा चलेगा, question practice है, तो आपके पास जो booklet आप provided है, जो भी आप institute में पढ़ रहे हो, जैनिक में जो पढ़ रहे हैं, उनको भ जो भी आप booklet solve कर रहे हो, तो 20 questions का लगातार solve करिए, और उसके बाद में आप देखिए, कि आप क्या उस question को अच्छे से कर पाए, क्या उस dedicated time में आपने उस question को complete कर पाया, क्योंकि हर question में SSCJ में लबग 40 second मिलने वाले हैं, तो ये समझना बहुत जलूरी है, इसलिए आपको सबसे अच्छी चीज यहाँ पर क्या करनी है, practice करिए questions की, question की ज़्यादा practice करिए, all and over मैंने आप दोनों category के लिए अच्छे से बता दिया है, आपको इस exam में success पानी है, इस exam में 100% selection लेना है, और फिर आपको mains exam के लिए appear होना है, तो आप इनी strategy को follow करना है, ना ही आपको ब selection मिलेगा, तो भाई, thank you so much, ऐसे ही मैं बहुत सारी वीडियो लाते रहूँगा आप लोगों के लिए, और comment section में ज़रूर बताईए कि आपको इन सब चीजों से फायदा हुआ, और आप कौन से category में थे, भ्रहम में थे या पिर आप दर section में थे, तो ज़रूर comment section में बताई गा, thank you so much, bye bye